नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे vitamin e की, इसके नौ जादुई चमत्कारों की। अभी तक आपको ये नहीं पता होगा कि vitamin e कितने तरीके से खाया जा सकता है। vitamin e आप केवल एक पर्टिकुलर विटामिन सोचते हैं कि जी केवल एक विटामिन है, लेकिन ये आठ अलग-अलग कंपाउंडों से मिलकर बना होता है जिसे अल्फा टोकोफेरोल बोलते हैं। बात कर लेते हैं किस किस जगह इसका इस्तेमाल किया जाता है। ऐसी नौ जगह जहां पर हम इसका इस्तेमाल करते हैं और चमत्कारिक फायदे आपको मिलते हैं। नंबर एक, एंटी एजिंग। हमारी बॉडी की सेल को रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पेसीज खत्म कर देती हैं, जिससे हमारी बॉडी की खूबसूरती कम हो जाती है और उम्र बढ़ती सी लगती है, उम्र खिंची खिंची सी लगती है। तो vitamin E reactive oxygen species को ख़त्म करता है, इसलिए ये एंटी एजिंग के रूप में काम करता है। बढ़ती उम्र मानो थम सी जाए, आप यंग जवान लगते हैं। नंबर दो, may reduce heart disease. Bad cholesterol जब हृदय की धमनियों में यानी आर्टरी में जमता है तो हार्ट अटैक का खतरा रहता है। बैड कोलेस्ट्रॉल होता है LDL, low density lipoprotein and triglycerides, इन्हें आप बैड कोलेस्ट्रॉल बोलते हैं। अगर vitamin e का उपयोग ओमेगा थ्री फैटी एसिड के साथ किया जाए तो यह बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और आपको हार्ट से संबंधित बीमारी से बचाने में काम करता है। जिन लोगों का बीपी बढ़ता है बिना वजह, कोई कारण नहीं है, सब कुछ ठीक चल रहा है लेकिन बीपी बढ़ता है, तो उसमें भी vitamin e का इस्तेमाल बहुत ही चमत्कारिक होता है। इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जिनकी फैमिली में, अ, हृदय संबंधित बीमारियां चलती आ रही हैं, जेनेटिक हैं, या आपको खतरा है कि आपको आने वाले समय में हार्ट की बीमारी हो सकती है, तो आप vitamin e का इस्तेमाल शुरू कर दें, आप इससे बचे रहेंगे। नंबर तीन, non alcoholic fatty liver. Non alcoholic fatty liver से मतलब है कि आपने शराब वगैरह नहीं इस्तेमाल किया आज तक, लेकिन फिर भी आपका जो लीवर है वो फैटी हो गया है, आपके लीवर में सूजन वरम आ गया है, S G O T S G P T मात्रा बढ़ गई है इनकी, तो ऐसी कंडीशन में इन्हें नॉर्मल लेवल पर लाने के लिए, फैटी लीवर को कम करने के लिए आप vitamin e का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है, काफ़ी बेहतर इसके रिजल्ट मिलते हैं। नंबर चार, पीरियड के दर्द में, जिसे डिसमेनोरिया भी कहते हैं, ये पीरियड के दर्द को खत्म, ये पीरियड के दर्द को ख़त्म करता है। रेगुलर vitamin e लेते हैं तो पीरियड टाइम से आते हैं, पीरियड में जो दर्द होता है वो नहीं होता है। नंबर पाँच, स्किन के लिए, त्वचा के लिए। कुछ लोग कैप्सूल को फोड़कर तेल निकालकर चेहरे पर भी मसाज करते हैं, जो कि काफ़ी बेहतर होता है, चेहरे पर चमक ग्लो लाने के लिए काफ़ी अच्छा होता है। ये बॉडी की स्किन को टाइट करता है। तो आपकी अगर बॉडी लटकी लटकी सी है, आपको झुर्रियाँ यानी रिंकल हो गई हैं, तो ऐसी कंडीशन में ये काफ़ी बेहतर होता है, इसका प्रयोग काफ़ी बेहतर होता है।
नेक्स्ट फंक्शन है इसका ब्रेन। अगर आपको दिमाग से संबंधित कोई समस्या है, आपको अल्जाइमर डिजीज है, जल्दी जल्दी भूल जाते हैं, उम्र के साथ जो बढ़ती चली जाती है, ज़्यादातर ये बूढ़ों में देखी जाती है, तो इसमें ये काफ़ी बेहतर रिजल्ट दिखाता है। इसका रेगुलर यूज़ आपको इस बीमारी से छुटकारा दिलाता है। आपकी भूलने की और आपको चिड़चिड़ेपन की, आपको मानसिक थकान की जो समस्या है उसे दूर करता है। नेक्स्ट जो फंक्शन है, जो सातवां जो फंक्शन है इसका, बेनिफिट्स इन ओल्ड एज। बढ़ती उम्र के साथ आपका जो इम्यून फंक्शन है वो डाउन होता चला जाता है, जल्दी जल्दी आपको बीमारी लगती है, तरह तरह की आपको बीमारियां लगती हैं। तो रेगुलर बेस पर अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो इम्यूनिटी आपकी काफ़ी बढ़ जाती है। अभी कोरोना के टाइम में देखा गया था vitamin e का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया गया था विटामिन सी के साथ, तो काफ़ी बेहतर है। नंबर नेक्स्ट आता है लंग फंक्शन। देखिए आजकल आप देखते हैं काफ़ी पोल्यूशन हो चुका है, बच्चों में, बड़ों में अस्थमा की भी समस्या हो रही है, एलर्जी की समस्या होती है, खांसी और फेफड़ों से संबंधित बीमारी आपको होती जाती हैं। कोविड में भी आपने देखा होगा काफ़ी समस्या हुई थी, तो, तो vitamin e इस कंडीशन में काफ़ी बेहतर काम करता है, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको देता है। Number नौ, egg ageing and sperm DNA fragmentation. Vitamin E and omega three fatty acid काफ़ी अच्छा काम करते हैं कॉम्बिनेशन में। ऐसी कंडीशन में जिनके बच्चे नहीं हो पा रहे होते हैं या स्पर्म की क्वालिटी कम है, एग की क्वालिटी अच्छी नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में आप vitamin e का प्रयोग करते हैं तो बेहतर होता है। आपने देखा होगा लेडीज डॉक्टर काफ़ी इसका इस्तेमाल करती हैं। बात करते हैं डोज की, तो एक कैप्सूल सुबह और एक कैप्सूल शाम में आप ले सकते हैं सादे पानी के साथ खाना खाने के एक घंटे बाद। इसके अलावा प्राकृतिक चीज़ों में भी ये पाया जाता है, जैसे बादाम में vitamin e काफ़ी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, पालक में पाया जाता है, टमाटर में भी ये काफ़ी अच्छी मात्रा में पाया जाता है, कीवी में पाया जाता है, आम में पाया जाता है। तो ये प्राकृतिक चीज़ें हैं जिससे आप vitamin e भरपूर मात्रा में ले सकते हैं। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो चैनल ज़रूर लाइक करें। अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ जल्दी मुलाकात होगी। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार, धन्यवाद।